यह दो मैं आपसे पुछू कि इस दुनिया का सब से तेजी से एकस्पायर होने वाला पेपदाद कौन सा है क्या होता है कि जा आप गन्ये की जूश को निकालते हैं गन्ये से और कि यह आप 15 मिट के अंदर यह भी पी लेते हैं तब टीक है वह सही होता है लेकिन यदि आप 15 मिन के बाद तो आपका juice एक्सपार हो चुका होता है वह पीने लायग नहीं होता है लेकिन आपके मन में यह प्रस्त फिर जरूर आ रहा होगा कि हम जब उस juice को 15 मिन के बाद भी पीते हैं तो ना उसका टेस्ट खराब होता है और ना किसी प्राकृतिक पोसां हमें उसको मिलना चाहिए वह पूरा का पूरा समाथ हो जाता है और वाकिवल एक डिंक की तरह मिछता है यह मीठा पानी की तरह बचता है किसी भी प्रकार का कोई मिनराल कोई भी प्रोटीन आपको जो भी चीज है उसके अंदर हमें मिलती है फ्राक्रटिव रूप से वह कोई भी चीज हमें नहीं मिल पाती है या 15 मिट के बाद उस जूस को पीते हैं तो इस दुनिया का सबसे तेजी से एक्सपायर होने वारा जो परदार्थ है वह हमारा गन्ने का जूस होता है तो आज बीडियो मस्क्राइए नमस्का दोस्तों